200 से ज़्यादा गांजा तस्करों ने किया मुठभेड़, सत्रह के करीब थे पुलिसकर्मी। ये दुखद खबर है मलकानगिरी जिले के मैथिली थाना के चावल मेहंदी ग्राम पंचायत के नुआगुड़ा गांव के पास की चित्रकोंडा काली मेला में अक्सर खबर मिलती है कि गांजा तस्करी आए दिन कोई ना कोई गांजा तस्कर पकड़े जाते खबर प्रसार होती बावजूद तस्करों का हौसले बुलंद, उन्हें ना तो डर है ना खौफ ना परवाह। लगातार तस्करी में इजाफा हो रहा। चित्रकोंडा से चावल मेहंदी के रास्ते आए दिन पैदल चलकर कांधे में कांवड़ की तरह गांजे की लट के सहारे दोनों तरफ लटका कर ले जाते हुए गांजा तस्करों को कई बार पुलिस गिरफ्तार कर चुकी, परंतु गांजा माफियाओं के हौसले इतने बुलंद है कि उन्होंने प्लान करके एक साथ में 200 से ज़्यादा तस्कर गांजा ले जा रहे थे ताकि अगर पुलिस उन्हें पकड़ने की कोशिश करे तो वे पुलिस पर आक्रमण करके बच के निकल सके। ऐसा ही घटना को अंजाम कल रात करीब दो बजे के आसपास गांजा तस्करों ने मैथिली थाने के अंतर्गत चावल मेहंदी ग्राम पंचायत के नुआगुड़ा के पास दिया। एक होमगार्ड को तस्करों ने आक्रमण करके जान से मार दिया और एक को घायल कर दिया। मृतक होमगार्ड का नाम बनवासी महाराणा गंजाम जिला का रहने वाला, ड्यूटी करते थे मलकानगिरी जिले के ओरकल थाने में। सवाल उठता है कि जब 200 से ज़्यादा तस्कर गांजा लेकर इस रास्ते से जा रहे थे, पुलिस के पास सूचना थी तो मात्र सत्रह पुलिसकर्मी क्या सोचकर उन्हें पकड़ने गए? क्या पुलिस के पास पुख्ता जानकारी नहीं थी कि कितनी संख्या में तस्कर गांजा ले जा रहे थे? कितनी इस घटना को अंचल के बुद्धिजीवी बहुत निंदा कर रहे। सूचना के मुताबिक तस्कर ज़्यादातर कोरापुट जिले के कोटपाड़ के हैं। वे लोग चित्रकोंडा से लगातार गांजा लेकर चावल मेहंदी होते हुए मैथिली जंगल के रास्ते जंगल छत्तीसगढ़ के जगदलपुर जाकर वहां बड़े माफियाओं को महंगे दामों में बेच देते हैं। आज होमगार्ड बनवासी महाराणा की बॉडी का पोस्टमार्टम मैथिली थाना में परिसर एसपी, एसडीपीओ के साथ अन्य पुलिस अधिकारी और गार्डों ने सलामी दी तथा मरने वाले को भी उनको फूल देकर उनकी आत्मा की सद्गति की कामना की। मलकानगिरी से गोविंद मंडल की खास रिपोर्ट।